Hello friends, welcome back to Mahira'z kitchen. तो चलिए आज मैं बनाने वाली हूँ मटर पनीर, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल और बहुत इजी तरीके से, जो कि किचन में हमारे मसाले अवेलेबल होते हैं उसी मसाले में हम बनाएँगे। बहुत ज़्यादा स्पाइसेस वगैरह ज़्यादा नहीं यूज़ करेंगे। और एक पैन में मैंने ले लिया है थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल लिया है, दो से तीन छोटा चम्मच मैंने लिया हुआ। और ये मैंने लिए दो सौ ग्राम पनीर। ये देख सकते हैं आप, ये पनीर मैंने घर पे ही बनाई हुई है और इसे हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। अगर आपको पसंद हो फ्राई करके तो आप फ्राई कर सकते हैं, वरना आप ऐसे ही इसे ग्रेवी में ऐड कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे, हल्का सा कलर आने तक फ्राई करेंगे। और अगर आप चाहें तो मस्टर्ड ऑयल की जगह कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो आप यूज़ करते हो। तो बस थोड़ा सा करेंगे, ये देख सकते हैं इस तरह से इसको चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं, हल्का सा कलर आ गया है। तो इसी में जो हमारे पैन में तेल रखा हुआ बचा हुआ है उसी में हम इन सब्जियों को फ्राई करेंगे। तो मैंने एक प्याज ली है, दो टमाटर लिए हैं और बिल्कुल मोटे मोटे स्लाइसेस में ऐसे ही कट कर लिया है। दो मैंने हरी मिर्चें ली हैं। तो प्याज को इसमें ऐड कर देते हैं, हल्का सा फ्राई करेंगे प्याज को, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, बस हल्का सा कलर आने तक ही इसे फ्राई करना है, थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। और इसके साथ ही मैंने एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, छः से सात कली लहसुन के लिए है। आप चाहें तो ये एक छोटा चम्मच आप इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे चलाते हुए बस हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, बस हल्का सा कलर आ जाए, ट्रांसपेरेंट हो जाए जो हमारी अनियन है। इससे क्या होगा कि जो प्याज का जो कच्चापन है ना, फ्लेवर है, वो ख़त्म हो जाएगा इसको फ्राई करने से। तो इस तरह से चलाते हुए बस दो मिनट के लिए, दो से तीन मिनट तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। उसके बाद इसमें जो हमने टमाटर लिए हैं और मिर्ची ली हैं, इसको भी इसमें ऐड कर देते हैं। और टमाटर को हमें तब तक फ्राई करना है जब तक कि ये सॉफ्ट नहीं हो जाते, क्योंकि आधे मसाले तो हमारे इसी में अच्छे से कुक हो जाते हैं। जब हम मसालों को भूनते हैं ना तो बहुत ज़्यादा हमें टाइम नहीं लगता है। तो थोड़ा सा हम इसे कवर करके इसे पकने देंगे ताकि जो टोमेटो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और प्याज भी सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए टोमेटो जो हमने डाले थे वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं इस तरह से। तो ये देख सकते हैं आप, बहुत अच्छे से ये भुन जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगता है। अगर आपको ये पनीर की सब्ज़ी बनानी है बहुत जल्दी बन जाती है झटपट से। तो बस इसे निकाल लेंगे प्लेट में और इसे ठंडा करने के बाद इसे इस तरह से मैंने पेस्ट बना लिया है। ये देख सकते हैं आप, इस तरह का होना चाहिए, बिल्कुल बारीक किया है। और उसी पैन में मैंने चार से पाँच चम्मच मैं इसमें ऑयल डाल रही हूँ और आधा छोटा चम्मच इसमें ज़ीरा ऐड किया है। और उसके बाद जो हमने ग्राइंड करके रखा हुआ था इसको भी इसमें ऐड कर देते हैं। थोड़ा सा पानी डाल के इसमें ऐड कर देते हैं और उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें डाला मैंने हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच डाला है और गरम मसाला एक चम्मच है, आधा छोटा चम्मच मैंने लिया है इसमें धनिया पाउडर। इन सारे मसालों को हम मिक्स कर लेते हैं। तो बस इतना ही मसाला इसमें यूज़ करना है हमें, बहुत ज़्यादा हम मसाले यूज़ नहीं करेंगे। और ये बहुत अच्छी सब्ज़ी हमारी बन के तैयार होती है, बहुत ही टेस्टी बनती है।
और इसे मिक्स कर लेते हैं। ये मैंने लिया हुआ है, मटर ली है और थोड़ा सा मैंने इसे बॉईल कर लिया है मटर को। अगर आप फ्रेश मटर ले रहे हैं तो आप ऐसे भी डाल सकते हैं या फ्रोज़न। थोड़ा सा हार्ड थी तो मैंने हल्का सा इसे बॉईल कर लिया है। थोड़ा सा पानी डाल के इसको हम मसालों को अच्छे से हम भूनेंगे। कम से कम 10 से 12 मिनट तक स्लो फ्लेम पे हम इसे अच्छे से पका लेंगे, ताकि जितने अच्छे मसाले हमारे भूनते हैं ना, बहुत अच्छी सब्ज़ी का टेस्ट आता है। तो ध्यान रखें मसाले जब भी भूनें तो अच्छे से भूनें उसे धीमी आंच में मिक्स कर लेते हैं। आप देख सकते हैं इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया, बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया है। बीच बीच में इस तरह से इसे चलाते रहेंगे। ये देख सकते हैं बहुत अच्छे से और बहुत ही जल्दी बन जाता है, मसाला भुन के तैयार हो जाता है। अब इसमें डाल देंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इसे मिक्स कर लेते हैं। तो ये मसाला हमारा देख सकते हैं कलर बिल्कुल चेंज हो गया है और इसमें से पूरा जो ऑयल है वो निकल चुका है। तो इसके बाद इसमें हम जो पनीर है उसको ऐड कर देंगे और मिक्स कर लेते हैं इसमें। मसालों के साथ थोड़ा सा भून लेंगे और इसमें आप जितना पानी ऐड करना चाहें उतना पानी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने आधा कप इसमें पानी ऐड किया हुआ है। ये आपको थोड़ा पतली लग रही होगी ग्रेवी, लेकिन जब ये पकने के बाद ये ठीक हो जाएगी, आप देख सकते हैं ग्रेवी इसकी कंसिस्टेंसी अभी पतली है, जब पकने के बाद ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगी। तो इसे कवर करके हम अच्छे से सात से आठ मिनट तक कुक करेंगे। तो ये देख सकते हैं आप, ये हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। आप ग्रेवी देख सकते हैं, ग्रेवी की थिकनेस देख सकते हैं, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी ये बनती है, आप ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। अब सबसे लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे कसूरी मेथी। अगर आपके पास कसूरी मेथी हो तो आप ज़रूर डालिएगा, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसमें हरा धनिया भी डाल सकते हैं। और इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे हम सर्व करेंगे। तो ये हमारी झटपट सी मटर पनीर की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। तो इसे सर्व कर लेते हैं। आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा ठंडी होने के बाद इसकी थिकनेस ग्रेवी की। आप इसे नान के साथ, रोटी के साथ आप इसे सर्व कीजिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ज़रूर भूलिएगा नहीं।